यह है BA 3rd semester का एजुकेशन यानी कि shiksha shastra का पूरा का पूरा model paper, question paper पिछले साल का है। इस वीडियो से आपको आइडिया लगेगा, इस पेपर से आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन पेपर किस प्रकार का होता है shiksha shastra का, और उसमें क्वेश्चन कौन-कौन से आते हैं, किस प्रकार की परीक्षा में प्रश्न पूछे जाने, किस बार 2023 और 24 के सेशन में ज़्यादा चांस है, वो सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और आपके लिए कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो हम आपको बताएंगे, वो तैयार कर लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट कर दूं कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखते रहिएगा, क्योंकि आपको इस वीडियो हमको बहुत सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट 100% वाले क्वेश्चन बताने वाले जो कि आपके एग्जाम में आने वाले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जानकारी पूरी ले लीजिए, ठीक है। 3rd semester है और सब्जेक्ट एजुकेशन है, shiksha shastra है, और प्रश्न पत्र का नाम भी देख लीजिए, ठीक है। और उसके बाद फिर आगे हम बढ़ें, ठीक है। चलिए, अति लघुत्तरीय हैं क्वेश्चन, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घोत्तरीय, ठीक है। तो खंड आ में आपको अति लघुत्तरीय देखने को मिलेंगे। तो पहला प्रश्न है भैया कि शिक्षा क्या है, शिक्षा की परिभाषा दीजिए और शिक्षा का अर्थ बताइए, ऐसा भी प्रश्न हो सकता है। तो इस वीडियो में ज़्यादा हम आपको लंबी वीडियो नहीं बनाना चाह रहे हैं और टाइम भी नहीं है, इसलिए हम आपको इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे जो कि आपके एग्जाम में आने की ज़्यादा चांस है। तो नोटबुक लेकर बैठिए ताकि जो जो मैं क्वेश्चन बताऊँ इनको आप तैयार कर लें, ठीक है। तो शिक्षा क्या है, शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा की विशेषताएं, इस तरह के क्वेश्चन बनेंगे। तो इन पॉइंटों को नोट कर लीजिए। शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा किसे कहते हैं और शिक्षा की विशेषताएं, ठीक है, शिक्षा का उद्देश्य, ये कॉमन क्वेश्चन है जो कि आएंगे, तैयार कर लीजिएगा। दर्शन क्या है, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, इस क्वेश्चन की जो उम्मीद है वो 80% है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है 3 नंबर क्वेश्चन कि फिलोसफी और दर्शन में क्या अंतर है। ये 100% उम्मीद है प्रश्न आने की आपकी परीक्षा में कि भैया फिलोसफी और दर्शन जो होता है इन, अ, दोनों में क्या डिफरेंस है, वो अंतर आप लोगों को तैयार करना है। ये 100% उम्मीद है आने की, ठीक है। इसको तैयार कर लेना, नोट कर लीजिए तुरंत, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वेदांत क्या है, ठीक है। वेदांत के बारे में आपको तैयार करना, आपने वेद तो नाम सुना ही होगा ना, तो उससे संबंधित है ये, ठीक है। तो 100% ये भी प्रश्न आपकी परीक्षा में आने के चांस, ये क्वेश्चन पिछले सालों में कई बार रिपीटेड भी है और इस बार भी आपकी परीक्षा में आने के पूरे चांस है, तो इसको तुरंत नोट कर लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको देखने को मिल रहा, भगवत गीता क्या है। भगवत गीता जो क्वेश्चन है 100% इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, इसको तैयार कर लीजिएगा। ये भी प्रश्न परीक्षा में कई बार रिपीटेड है और इस बार भी आने की उम्मीद है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं, बहुत सारे छात्रों के अंदर कंफ्यूजन होगा कि ये फर कौन सी यूनिवर्सिटी का मॉडल पेपर है और कौन-कौन से क्वेश्चन है जो कि हमारे यूनिवर्सिटी के लिए महत्वपूर्ण है या फिर नहीं है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये भारत के सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, जहाँ पर shiksha shastra का पेपर होने वाला भी है 3rd semester में, ठीक है।
और ये सभी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि आप सभी को मालूम है कि आपको मेन चीज़ जो है वो क्वेश्चन पेपर यानी कि प्रश्न पत्र का नाम जो होता है, पेपर का नाम, वो मैच कर लेना, ठीक है। वो है तब आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। ये सब प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, ठीक, महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है कि आदर्शवाद क्या है। आदर्शवाद ना ये आपकी परीक्षा के लिए अस्सी परसेंट इंपॉर्टेंट है। प्रश्न आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। मेरी माने तो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निषेधात्मक शिक्षा क्या है, निषेधात्मक शिक्षा की परिभाषा दीजिए, ठीक है। ये भी प्रश्न आपकी परीक्षा में कभी कदार आता, फिफ्टी फिफ्टी वाला है, आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। जो मुझे लगेगा हंड्रेड परसेंट आएगा वो मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता दूँगा कि आएगा, और उसकी उम्मीद भी पूरी रहेगी कि हाँ प्रश्न परीक्षा में आएगा ही आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया प्रकृति और आ, लोटो से क्या अभिप्राय है, इसके बारे में बताइए या फिर परिभाषा दीजिए। तो ये भी प्रश्न कभी आता है कभी नहीं आता है, ये पिछले साल नहीं आया था क्वेश्चन, ठीक है, और उससे पहले पिछले भी, भी नहीं आया था, ठीक है। तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है। और मॉडल पेपर में पूछा गया था आपके 2022 और 23 के सेशन में, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन जो प्रस्तुत होने जा रहा बहुत ही हाई लेवल का, हंड्रेड परसेंट उम्मीद ही उम्मीद है कि आएगा ही आएगा, कि प्रयोजनवाद क्या है। ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट वाला है, इसको तुरंत नोट कर लीजिएगा, ये आएगा ही आएगा, अति में आए, लघु में आए, दीर्घ में आए, आएगा जरूर, श्योरिटी है, ठीक है, क्लियर। अगला प्रश्न है कि भैया सामाजिक परिवर्तन, जिसको सोशल चेंज बोलते हैं, ये भी प्रश्न हंड्रेड परसेंट वाला है, इसको भी तुरंत नोट कर लीजिए, ये भी आएगा। इसकी जो उत्तर है इन प्रश्नों के, इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपने सीरीज खरीदी है तो उसमें ढूंढ लीजिएगा, नहीं तो इंटरनेट पे तो ढूंढ ही लीजिएगा, ठीक है। मेन ज़रूरी ये होता है ना कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है, कौन-कौन से इस बार चांस हैं आने की परीक्षा में, वो क्वेश्चन हम बताने का काम कर रहे हैं आप सभी को, ठीक है। क्योंकि हर सब्जेक्ट में बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो छात्र बहुत सारे कंफ्यूज रहते हैं कि फिर कौन सा तैयार करें, कौन सा ना करें, कौन सा आएगा कौन सा नहीं आएगा। तो हम अपना आप सभी के समस्त एक्सपीरियंस शेयर करते हैं और साथ और साथ पिछले फाले जो पिछले साल के मॉडल पेपर्स हैं उनको हम आप देखते हैं, उसके बाद हम आ, मैच करते हैं कि कौन से क्वेश्चन कॉमन है जो कि रिपीटेड है और जो इस बार आने वाले हैं, उसी के हिसाब से हम आप लोगों को क्वेश्चन का सजेशन सुझाव देते हैं, ठीक है। तो जो जो सुझाव दे रहे हैं इनको ध्यान रखेंगे, इन प्रश्नों को जरूर तैयार करें। अब खंड बा में हम देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। खंड बा में आप लोगों को लघु उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि भैया दर्शन की शाखाएं कौन कौन सी हैं उसके बारे में बताइए, या फिर आपको इस क्वेश्चन के बारे यहाँ पर भाई छात्रों के लिए दो ऑप्शन मिल रहे हैं, भैया इसके बारे में नहीं जानकारी है क्वेश्चन के बारे में तो इस क्वेश्चन का उत्तर लिख दीजिए, ठीक है। और दर्शन शाखाओं कौन कौन से हैं इनको आप लोग तैयार कर सकते हैं, या फिर भगवत गीता के संदेश में संक्षेप में लिखिए, यानी कि भगवत गीता में कुछ संदेश जो मैसेज दिए गए हैं उनके बारे में आपको संक्षेप का मतलब कि छोटे में छोटा में लिखना आप लोगों को, ठीक है, कम शब्दों में, ओके।
तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी आप लोग तैयार, ये तैयार कर लीजिएगा, चाहे एक तैयार कर लेंगे तो आपको प्लस पॉइंट हो जाएगा कि हाँ आएगा परीक्षा में तो आप भाई लिख पाएंगे अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक भारत में यानी कि जो भाई आपका मॉडर्न इंडिया चल रहा है, आधुनिक भारत में जो सांस्कृतिक विविधता है, विविधता, इसकी विवेचना कीजिए। ये प्रश्न आपकी परीक्षा करें 99% उम्मीद है आने की, तो इसको भी तैयार कर लीजिएगा, इसको भी नोट कर लीजिएगा। इसका उत्तर जो है वो आपको क्वेश्चन बैंक इंटरनेट गूगल पे मिल जाएगा। आंसर जो है ना वो भाई आंसर तो मालूम है, लेकिन उसको आप लोगों के समस्त लिखने में, टाइप करने में, प्रस्तुत करने में टाइम लगे, क्योंकि एक दो क्वेश्चन हो तो रख दें उत्तर, ठीक है, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन उनको टाइप करने में बड़ा समय लगता है, इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दे रहे हैं। बाकी आप ढूंढ के पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा मतलब कि भाई ढूंढेंगे तो आपको जानकारी होगी कि भाई ये क्वेश्चन का उत्तर कौन सा हो सकता है और कौन सा उत्तर सही रहेगा, कौन सा आप लोगों को मतलब बहुत सारे उसमें उत्तर दिखेंगे, क्योंकि लगभग सिमिलर रहेंगे। जो भी आपको परिभाषा बेटर लगेगी, अच्छी लगेगी कि हाँ भैया ये हमको आसान है पढ़ने में, वो आप तैयार कर लेंगे, ठीक है। तो आप लोगों के लिए प्लस पॉइंट है वहाँ पर। अगला क्वेश्चन है कि भैया मौलिक अधिकार से आप क्या समझते हैं, किन्हीं दो मौलिक अधिकारों पर प्रकाश डालिए, यानी कि मौलिक अधिकार की परिभाषा लिखनी है, उसके बाद किन्हीं दो मौलिक अधिकारों के नाम लिखना है। ये हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन है, इसको जरूर नोट कर लीजिएगा, आने की पूरी उम्मीद है, ठीक है। क्या है, पूरी उम्मीद है, तो ज़रूर इसको तैयार करके जाइएगा, ठीक है, एग्जाम में हंड्रेड परसेंट। और उत्तर आपको मैंने बता दिया कहाँ पर मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागरिकों के यानी कि जो आम जनता होती है इंडिया की, भारत की, उनके जो मौलिक कर्तव्य हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं और मौलिक कर्तव्य कौन-कौन से होते हैं उनके बारे में लिखना है। ये भी हंड्रेड परसेंट ही वाला क्वेश्चन है कि मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार, इनमें से प्रश्न फंसेगा ही फंसेगा, तो आपको अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। अगला प्रश्न भैया है कि आर्थिक विकास में शिक्षा की क्या भूमिका। आर्थिक विकास का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए कि आपको आर्थिक विकास की जानकारी अच्छे से है, ठीक है, तो मान लीजिए, मान लीजिए कि आप, आप मान लीजिए आपके घर पे जो है ना वो दस हज़ार रुपये हैं, ठीक है, और आपने आर्थिक विकास की शिक्षा ली, यानी कि आर्थिक यानी कि जो फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स एजुकेशन, उसके बारे में अच्छे पढ़ाई की जानकारी ली, ठीक है, और आपके पास दस हज़ार है। जब आपके पास जानकारी रहेगी तो उस दस हज़ार का आप यूज़ जो है वो अच्छे से कर सकते हैं। तो उसी दस हज़ार से आप लोग, आप चाहें तो एक ही साल में दस लाख बना सकते हैं, उसको बीस लाख भी बना सकते हैं, ठीक है। तो मतलब कि आर्थिक विकास में शिक्षा की क्या भूमिका है। मान लीजिए कि आपके पास दस हज़ार रुपये थे, ठीक है, ओके, उसके बाद आपके पास दो साल बाद पचास लाख हो गए, तो वहाँ पर क्या हो गया, आपको अच्छे जानकारी थी ना शिक्षा में, फिर मतलब कि जो आर्थिक वाली यानी कि जो इकोनॉमिक्स एजुकेशन होता है उसके बारे में आपको अच्छी जानकारी थी, तभी ने आपने आर्थिक विकास अच्छे से कर लिया, यानी कि पैसे वाली जो चीज़ें, मतलब पैसे आपकी जो फाइनेंशियल चीज़ें उनको आपने स्ट्रॉन्ग कर लिया। शिक्षा ना होती आप लोगों के पास आर्थिक वाली तो आप ना कर पाते। तो ये बहुत बड़ी भूमिका है, डिटेल में आपको लिखना है इसी तरह, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन, उम्मीद पूरी है आने की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जॉन डीवी का शैक्षिक दर्शन क्या है। ये प्रश्न फिफ्टी वाला आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक गतिशीलता में शिक्षा की क्या भूमिका, ये हाई लेवल का क्वेश्चन, इस प्रश्न के आने की हंड्रेड परसेंट उम्मीद जताई जा रही है, तो इसका उत्तर जरूर तैयार कर लीजिएगा। बहुत ही कॉमन और हाई लेवल का क्वेश्चन, पिछले सालों में कई बार रिपीटेड भी है, ठीक है। ये मॉडल पेपर में पिछले कई सालों में भी आया, दो हज़ार इक्कीस के सेशन में भी आया था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लघु लघु उत्तरीय क्वेश्चन समाप्त होते हैं, अब आ जाएँगे दीर्घ उत्तरीय, जिनको आप लोग बोलते हैं विस्तृत उत्तरीय, ठीक है। तो विस्तृत उत्तरीय का पहला भैया प्रश्न है कि स्वामी विवेकानंद के शैक्षिक विचार पर प्रकाश डालिए, यानी कि जो स्वामी विवेकानंद है जो कि स्वतंत्रता संग्रामी है, इनके शैक्षिक विचार यानी कि शिक्षा को लेकर इनके क्या आइडिया है कि भैया शिक्षा लोगों को जाननी चाहिए, शिक्षा लेनी चाहिए फिर नहीं लेनी चाहिए, ठीक है, शिक्षा पे क्या क्या प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें स्वामी विवेकानंद जी के क्या विचार हैं शिक्षा को लेकर, वो आपको लिखना है। ये भी कहीं ना कहीं आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो अस्सी परसेंट उम्मीद है आने की, ठीक है। बाकी आप लोग तैयार कर लेंगे तो प्लस ही पॉइंट रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि B R Ambedkar, B R Ambedkar का मतलब आप लोग जानते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो कि अच्छे से आप लोगों को मालूम है कि संविधान के जन्मदाता हैं। तो बी आर अंबेडकर का शिक्षा में क्या योगदान है, यानी इन्होंने शिक्षा को किस प्रकार पुश किया है, इन्होंने शिक्षा को किस प्रकार लोगों के जीवन में उतारा है कि लोग बिना शिक्षा के एक तरीके से वो कैरेक्टरलेस हैं या फिर वो आधी अधूरी ज़िंदगी भी नहीं जी पा रहे हैं, आधी अधूरी से भी खराब ज़िंदगी जी रहे हैं। तो इनका शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही बड़ा योगदान रहा है और बी आर अंबेडकर ने हर लोगों को शिक्षा ग्रहण करने की बात कही है ताकि हर इंसान अच्छी जानकारी ले और अच्छी चीज़ ले, खरीदे, जाए, आए, ठीक है। तो शिक्षा बहुत ही मैंडेटरी इन्होंने बताई है। तो ये बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन स्वामी विवेकानंद या फिर बी आर अंबेडकर, इन दोनों का उत्तर अच्छे से तैयार कर लेंगे तो एक क्वेश्चन तो फंस जाएगा, तो आपके कम से कम दस नंबर पक्के हो जाएँगे। तो इस बात को ध्यान रखेंगे, तैयार कर लीजिएगा दोनों प्रश्नों का उत्तर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है रूसो के अनुसार प्रकृतिवाद क्या है, ठीक है। रूसो के अनुसार प्रकृतिवाद का मतलब ये हुआ कि रूसो एक प्रमुख समाजशास्त्री एवं प्रमुख विद्वान है, ठीक है। तो इनके अनुसार प्रकृतिवाद क्या है ये आपको लिखना है। ये क्वेश्चन फिफ्टी फिफ्टी वाला है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता, ठीक है। तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं।
पढ़ लेंगे तो काफ़ी बेटर पॉइंट है, क्योंकि अति लघु उत्तरीय में आ सकता है क्वेश्चन और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, और बाकी आपके ऊपर आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रयोजनवादी दार्शनिक के रूप में जॉन डीवी का शैक्षिक दर्शन कीजिए, ठीक है। जो जॉन डीवी हैं, ठीक है, ये प्रमुख विद्वान हैं, प्रमुख समाजशास्त्री, शिक्षा शास्त्री हैं, तो इनसे जुड़ा एक प्रश्न फंसेगा तो इनके बारे में थोड़ा आप लोग पढ़ लेंगे तो प्लस पॉइंट बनेगा आप लोगों के लिए। एक क्वेश्चन फंसेगा जरूर जॉन डीवी जी से जुड़ा, ठीक है, शिक्षा शास्त्र के क्षेत्र में, तो तैयार कर लीजिएगा। तो इस प्रकार कुछ मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा, उसमें कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। हम ये नहीं कह रहे कि सारे के सारे ही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन इसमें से कुछ क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे। बाकी हम आपको एग्जाम की तैयारी करा ही रहे हैं। इस पूरे के पूरे क्वेश्चन जो दिए गए हैं, पूरे के पूरे क्वेश्चनों का उत्तर तैयार कर लीजिएगा, सॉल्व कर लीजिएगा, काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इस पीडीएफ को प्राप्त करना है तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा। और जय हिंद, मिलते हैं एक और नए वीडियो में।